हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे Fineness Test के बारे में। दोस्तों Fineness Test जो है ये हम लोग किसके लिए परफॉर्म कर रहे हैं ये आपको पता होगा, cement के लिए हम लोग बात करेंगे। cement के लिए Fineness Test कैसे परफॉर्म करते हैं, कौन से एपरेटस यहाँ पर हमको रिक्वायर होते हैं, ठीक है, क्या इसका प्रोसीजर होता है, ठीक है, कैसे इसको जो परफॉर्म करने का जो तरीका होता है वो सारे मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि आखिर में Fineness Test हम लोग परफॉर्म क्यों करते हैं। दोस्तों Fineness Test को परफॉर्म करने के पीछे का जो रीजन है टू फाइंड या to calculate, to find the extent, extent of grinding. जो ग्राइंडिंग है दोस्तों उसके एक्सटेंट को पता लगाने के लिए हम लोग Fineness Test परफॉर्म करते हैं। एक्सटेंट ऑफ ग्राइंडिंग मतलब कि कितना फाइन पार्टिकल्स है, पार्टिकल्स है, मतलब कि मानो ये आपने कहीं पर थोड़ा सा cement ले ली तो इस cement के अंदर कितने अमाउंट में फाइन पार्टिकल्स है या कितना फाइन पार्टिकल प्रेजेंट है उसको पता लगाने के लिए आप Fineness Test परफॉर्म करते हैं। सीधी सिंपल सी चीज आपको ध्यान रखनी है, Fineness Test क्यों परफॉर्म करते हैं दोस्तों। Fineness Test हम लोग जो एक्सटेंट ऑफ ग्राइंडिंग है उसको पता लगाने के लिए परफॉर्म करते हैं। क्लियर हुआ? क्योंकि दोस्तों जो एक्सटेंट ऑफ ग्राइंडिंग है मेरा, एक्सटेंट ऑफ ग्राइंडिंग जो है ये मेरी कंट्रोल करता है रेट ऑफ हाइड्रेशन को, रेट ऑफ हाइड्रेशन को। क्लियर हुआ कि जो एक्सटेंट ऑफ ग्राइंडिंग है ये किसको कंट्रोल करता है, ये रेट ऑफ हाइड्रेशन को कंट्रोल करता है। और जो रेट ऑफ हाइड्रेशन है ये कुछ अलग-अलग फिनोमिनास को या अलग-अलग चीजों को गवर्न करता है, वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले इसके डेफिनेशन में आपको बताता हूं एक बार। देख सकते हैं आप, जो Fineness Test है इसको परफॉर्म किया जाता है to check the extent of grinding, ठीक है, किसकी grinding, of cement, which in turns control rate of hydration. समझ पाए दोस्तों? Fineness Test को सिंपल सा हम लोग परफॉर्म करते हैं जिससे कि जो एक्सटेंट है ग्राइंडिंग का उसको पता लगा सके, क्योंकि जो ग्राइंडिंग है वो हमारी किसको कंट्रोल करती है, रेट ऑफ हाइड्रेशन को, और रेट ऑफ हाइड्रेशन हमारे इन इन फैक्टर्स को गवर्न करता है, that is rate of gain of strength, है ना। रेट ऑफ हाइड्रेशन किसको गवर्न करेगा, rate of gain of strength को। सेकंड जो है रेट ऑफ सेटिंग को, कि कि, किस टाइम के बाद वहां पर सेटिंग हो रही है, डेट इज इनिशियल सेटिंग कब हो रही है और फाइनल सेटिंग कितने टाइम के बाद हो रही है, ये गवर्न करता है कौन, हमारा रेट ऑफ हाइड्रेशन। क्लियर हुआ? और भी कुछ हमारे पॉइंट्स है दोस्तों जो कि गवर्न किए जाते हैं रेट ऑफ हाइड्रेशन से, रेट ऑफ प्री हाइड्रेशन, फिर rate of evolution of heat and rate of aggregate alkali reaction. तो ये सारे फैक्टर्स गवर्न करता है रेट ऑफ हाइड्रेशन। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो चीज आपको जाननी थी वो यही जाननी थी कि Fineness Test क्यों परफॉर्म करते हैं, वो मैं आपको बता दिया हूं। अब आगे बात करते हैं इसी के अंदर ठीक है, तो आगे बात करते हैं दोस्तों, fineness of cement can be found any of the following methods. मैं आपको बोला था कि cement के अंदर जो फाइनेस है, फाइनेस कैलकुलेट करने के अलग-अलग मेथड्स और अलग-अलग एपरेटस होते हैं। तो दो मेथड्स मेरे पास है। पहला मेथड जो है सीव मेथड, दूसरा है मेरे पास दोस्तों एयर परमिएबिलिटी टेस्ट। या मैं बोल सकता हूँ पहला जो मेथड है वो सीव टेस्ट है, दूसरा एयर परमिएबिलिटी टेस्ट है। ठीक है, तो आइए बात करते हैं सबसे पहले सीव टेस्ट की। दोस्तों जो प्रोसीजर है सीव टेस्ट का वो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहली बात आपको क्या करना है, आपको लगभग 100 ग्राम के समथिंग cement ले लेना है, इसको वेट कर लेना है और जो 90 माइक्रोन की I S sieve है उससे आपको सीव्ड कर देना है। मतलब कि मैं आपको अभी एक छन्नी का फोटो दिखाऊंगा, मानो ये 90 एम एम कितनी है, 90 माइक्रोन की सीव मेरी है। ठीक है, तो इसके अंदर आपको जो 100 ग्राम को आपने वेट किया है, इसको 100 ग्राम को इसके अंदर डाल के आपको इसको वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल या फिर राउंडेड मोशन में घुमाना है। ठीक है, पहली स्टेप क्लियर हुई कि आपको 100 ग्राम cement लेनी है, उसको, अ, 90 एम एम माइक्रोन की जो सीव है उससे सीव करना है। ठीक है, Air set lumps are broken and the cement is sieved continuously in circular and vertical motion for a period of 15 minutes. क्या बोला, अब जो कुछ एयर सेट लम्प्स कुछ बन गए होंगे, मानो कि आपने ये cement ली थी, इसके अंदर कुछ आपको क्लिंकर्स जैसे नजर आ रहे होंगे जिनकी स्टोन्स जैसे कुछ बन गए होंगे, तो आपको क्या करना है, इनको तोड़ना है। ठीक है, दबा दबा के इनको क्या कर देना है, ब्रॉक कर देना है। ब्रॉक करने के बाद फिर से आप इसको जो सीव है, सीव को घुमाते रहेंगे 15 मिनट तक। सर्कुलर घुमाओ या फिर वर्टिकल, दोनों मोशन के अंदर आप इसको क्या करेंगे, घुमाते रहेंगे। किसको, सीव को। कितने टाइम तक, 15 मिनट तक। तो ये सेकंड स्टेप थी जो कि क्लियर हो गई होगी। फर्स्ट स्टेप कि आपको इतना cement ले लेना है और 90 माइक्रोन की सीव से उसको छानना है। साथ में जो वहां पर एयर सेट लम्प्स कुछ बन गए होंगे उनको आपको तोड़ना है और कंटिन्यूअसली सीविंग आपको करते रहना है 15 मिनट तक। ठीक है, थर्ड पॉइंट क्या बोलता है दोस्तों, अगर आप ये, ये आपका हैंड वाले जो सीव है उसका आप मैकेनिकल सीव शेकर का भी यूज कर सकते हैं अगर आपकी लैब में अवेलेबल है तो। अदरवाइज जो नॉर्मल जो तरीका होता है हाथ से हम लोग जैसे आटा छानते हैं ना, ऐसे वाली प्रोसेस हम लोग कर सकते हैं 15 मिनट तक। और अगर आपके पास मैकेनिकल सीवर है तो आप उसका यूज कर सकते हैं, that is mechanical sieve shaker होता है, अभी जो मॉडर्न लैब्स वगैरह है उसके अंदर पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप की अगर बात करें तो जो रेसिड्यू बचा है ना फ्रेंड्स, अब रेसिड्यू कैसे बचेगा, मैं अभी आपको शिव का फोटो दिखाऊंगा। तो उस सीव के ऊपर मानो ये सीव थी मेरी, तो इस सीव के नीचे फाइन पार्टिकल्स तो नीचे रह जाएंगे, लेकिन यहाँ पर कुछ रेसिड्यू जो बच जाएगा इसको आपको तोल लेना है। फिर से क्या कर लेना है, इसका वजन कर लेना है। क्लियर है? वजन करने के बाद दोस्तों आप क्या बोल सकते हैं, this weight shall not exceed 10% of ordinary cement. मतलब कि जो यहाँ पर जो वेट है, जो ये एक्स्ट्रा मटेरियल जो बचा था डेट is residue, ये रेसिड्यू दोस्तों 10% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब कि मैं यहाँ पर आपको बसा, बता सकता हूं कि जो रेसिड्यू बचा है should not be greater than 10% of ordinary cement.
मतलब कि जो आपने यहाँ पर कितना लिया, 100 ग्राम cement लिया था ना, तो इसके 10% से ज्यादा वेट वहां पर नहीं रहना चाहिए। समझ पा रहे? जो रेसिड्यू है, जो 10 पर अपने 100 ग्राम लिया था तो 100 ग्राम का 10% कितना था, 10 ग्राम। तो मतलब कि इस केस में आपका 10 ग्राम से ज्यादा रेसिड्यू लेफ्ट नहीं रहना चाहिए। समझ पाए? तो ये दोस्तों प्रोसीजर है हमारा किसका, सीव टेस्ट का। अब मैं आपको सीव बताता हूँ। देखो एक और चीज ध्यान रख लो कि ये जो टेस्ट है इसको अब रेयरली यूज करते हैं या बोले ऑब्सोलेट हो गया, ऑब्सोलेट हो गया नाउअडेज, अब इसका यूज नहीं किया जाता है। क्लियर है दोस्तों? सीव कैसी होती है आप देख सकते हैं, ये हमारी सीव होती है इंडियन स्टैंडर्ड सीव, जिसको हम लोग I S बोलते हैं। I S सीव जो होती है ये आपकी लैब वगैरह में होगी, ठीक है। तो अब कैसे किया किया था मैं आपको फिर से बताऊं। फर्स्ट स्टेप अगर बताऊं तो आपको 100 ग्राम cement लेना है, इस 100 ग्राम cement को इसके अंदर डालना है, आपको इसको वर्टिकल और सर्कुलर मोशन के अंदर घुमाना है। यहाँ पर मानो कुछ अगर क्लिंकर्स वगैरह या कुछ स्टोन्स है तो इनको आपको तोड़ देना है। तोड़ने के बाद आपको 15 मिनट तक इसको कंटिन्यू घुमाते रहना है, ठीक है। दूसरी स्टेप क्या हो गई कि 15 मिनट तक आपको घुमाना है ये क्लिंकर्स को तोड़ने के बाद। अब आप क्या करेंगे, घुमाते जाएंगे। अब आप थर्ड स्टेप में नोट कर लेंगे, जो फाइनल स्टेप होती है, जहां से जो रेसिड्यू जो बच रहा है, रेसिड्यू जो बचा है डेट is जो ऊपर रह जाएगा आफ्टर 15 मिनट, 15 मिनट के बाद जो नीचे वाली cement जो फाइन तो वो तो नीचे निकल जाएगी, लेकिन यहाँ पर कुछ रेसिड्यू जो बचेगा, ये रेसिड्यू को आप वेट करेंगे, इसका जो वेट करेंगे और जो वेट आएगा shall not be greater than 10%, ठीक है। किसका 10%, जो कि आपने इनिशियल में यहाँ पर यूज किया था। मतलब कि सीधे सीधे मैं बोल सकता हूं क्या कि जो रेसिड्यू बचा है, रेसिड्यू जो है हमारा ये कितना should not be greater than what, uh, 10 gram, 10 gram से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ग्रेटर देन इक्वल टू आप लोग बोल सकते हैं। तो मेरे ख्याल से सीव टेस्ट आपको क्लियर हो गया होगा। तो फ्रेंड्स यहां तक ये चीज क्लियर हुई होगी आपको कि सीव टेस्ट से हम लोग कैसे fineness कैलकुलेट करते हैं। क्लियर है? अब यहां से आप एक चीज कंक्लूड कर सकते हैं कि जो रेसिड्यू बचा है वो 10% है, तो मतलब जो fineness है cement की, fineness जो नीचे निकल गया है वो 90% रहेगी, ठीक है, क्योंकि, अ, जो 90% पार्टिकल है इस 100 ग्राम के अंदर वो हमारे फाइन है किससे, 90 माइक्रोन से। ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए। सो फ्रेंड्स यही प्रोसीजर है हमारे किसका, सीव टेस्ट का, जो कि मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा। इस टेस्ट को आप अपनी लेबोरेटरी के अंदर परफॉर्म करके जरूर देखिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपने टेस्ट परफॉर्म किया था तो वहां पर जो रेसिड्यू था वो कितना बचा था। I hope ये टेस्ट आपको क्लियर हो गया होगा। सो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे एयर परमेबिलिटी टेस्ट, इसको कैसे परफॉर्म करते हैं हम लोग cement के लिए। इसकी वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप इस वीडियो को भी वहां से देख सकते हैं और फिर आप इस वाले टेस्ट को भी अपने लैब के अंदर परफॉर्म करके मुझे रिजल्ट के बारे में जरूर बताइएगा, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। सो वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।